Hello Friends, Welcome back to my channel दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों अगर आपके पास इस टेम में ये लॉगिन का एरर आ रहा है Error Code E84 तो इस एरर को आप कैसे Easily Fix कर सकते हैं इसकी प्रॉब्लम तो इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ और इस वीडियो में आपको तीन मेथड बताने वाला हूँ जिससे आप इसकी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं First मेथड आपको जो है सबसे पहले Run Command Open करना है Windows की प्रस करते हैं आप आर प्रस कीजिए यहाँ पर Run Command Open हो जाएगा उसके बाद आपको यहाँ पर इस तरीके से टाइप करकर वोके के ओपर खिलिक कर देना है फिर दोस्तों आपको यहाँ पर यह टेंपर वरी All Files को आपको सेलेट कर देना है फिर यहाँ पर सेलेट करकर आप इसको यहाँ से डेलिट कीजिए इस तरीके से उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर इसको प्रोस कर देना है Second Method आपको Windows के सेटिंग में जाना है अगर आप Windows 10 यूज़ कर रहे हैं तो आप जो़़ए सेटिंग में जाएए मैं यहाँ पर Windows 11 यूज़ कर रहा हूँ Windows 11 की सेटिंग में जाते हैं имृट मेन ओ 빨리 कर कर सेटिंग पर क्लिक कर देना है Windows 11 सेटिंग open हो जाएगी इसके बाद यहाँ पर ताइम एंड लाइंग्वेज के ओपर क्लिक करने बाद थर्ड आपको जो है थर्ड में थर्ड आपको इस्टीम अप्लिकेशन को अनिस्टॉल करना है आपके PC में से तो यहाँ पर Windows की सेटिंग में जाते हैं Windows की सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर यहाँ पर लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं Apps को अप्शन है आप इस पर किलिक कीजिए तो जैसी के आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको सर्च वार में टाइप करना है इस्टीम उसके बाद आपको यहाँ पर इस्टीम अप अप्लिकेशन को इंस्टॉल करकर लॉगिन कीजिए प्रॉब्रम सॉल्व हो जाएगी तो गाज इस तरीके से आप इसली अगर आपके पास विंदोस पीसी में इस्टीम का लॉगिन एरर आ रहा है तो इसकी प्रॉब्रम सॉल्व कर सकते हैं उमिधा आप वीडियो पसंद तो प्लिस लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना